हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। मैं प्रशांत सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स होंगे जो अभी क्लास इलेवेंथ में गए होंगे, ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स होंगे जो अभी क्लास ट्वेल्थ में गए होंगे और उनके माइंड में ये चलता होगा यार कौन सी बुक पढ़ा जाए कि इस बार बोर्ड में या फिर क्लास इलेवेंथ में अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जाए और बोर्ड में भी अच्छे मार्क्स पाया जाए। तो दोस्तों मैंने सोचा क्यों ना एक सीरीज़ तैयार की जाए जिसमें मैं आप लोग को बताऊं कि वो कौन कौन से इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जिसे आपको फॉलो करना चाहिए। तो उसी कड़ी में दोस्तों आज मैं बताने जा रहा हूं कि कौन सी वो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो आपको क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में फिजिक्स के लिए फॉलो करनी चाहिए। और साथ ही साथ दोस्तों आने वाले समय में मैं मैं मैथ में और केमिस्ट्री में और हिंदी में, इंग्लिश में और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स की बुक पे मैं वीडियो बनाता रहूँगा। तो दोस्तों इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो दोस्तों एनसीईआरटी बुक हम सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे हम लोग सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट हो, आईएससी बोर्ड के स्टूडेंट हो या फिर करते हो किसी भी कंपटीशन की तैयारी। क्योंकि दोस्तों एनसीईआरटी बुक कहीं ना कहीं से एनसीईआरटी बुक में बहुत सारे कॉन्सेप्ट छुपे रहते हैं जहां से हमारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों फिजिक्स के लिए भी यही मानना है मेरा कि फिजिक्स के लिए भी आपके पास एनसीईआरटी बुक तो होनी ही होनी चाहिए। एनसीईआरटी बुक के साथ साथ दोस्तों अगर आपके पास प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं, प्रीवियस लास्ट फिफ्टीन ईयर्स के पेपर्स हैं, तो दोस्तों ट्वेल्थ के ट्वेल्थ में आपको नाइन्टी परसेंट से ऊपर पाने से कोई भी नहीं रोकता। लेकिन दोस्तों सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ने से आपका काम नहीं चलता, क्योंकि मोस्ट ऑफ the cases में बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये शिकायत होती है कि एनसीईआरटी का जो पोर्शन है उन्हें समझ में नहीं आता। और वो सही भी है दोस्तों, क्योंकि एनसीईआरटी जो है काफ़ी टफ बुक है, काफ़ी कॉम्पैक्ट फॉर्म में सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया हुआ है। तो दोस्तों उसके लिए आपको एक रेफरेंस बुक की ज़रूरत पड़ेगी एनसीईआरटी के साथ साथ। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कुछ रेफरेंस बुक के नाम बता दे रहा हूँ। और दोस्तों ध्यान रहे कि ये जो रेफरेंस बुक है यही टॉप सेलिंग रेफरेंस बुक है और सबसे ज़्यादा इन्हीं बुक्स को फॉलो किया जाता है मोस्ट ऑफ the students के द्वारा, मोस्ट ऑफ the teachers के द्वारा इन्हीं बुक्स को सजेस्ट किया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहली बुक जो मैं रेफरेंस बुक आपको फॉलो करने के लिए कहूँगा वो है प्रदीप की बुक। दोस्तों प्रदीप बुक अपने आप में एक कंप्लीट बुक है। अगर आप एनसीईआरटी के साथ साथ प्रदीप बुक पढ़ते हैं तो आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि दोस्तों प्रदीप में सारी एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट को और इलेबरेट करके समझाया गया है, प्रॉपर डायग्राम्स के साथ, प्रॉपर ग्राफ के साथ, डेरिवेशन के साथ। और उसके अलावा दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें दिए गए हैं, प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स दिए गए हैं और साथ ही साथ दोस्तों उसमें कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के क्वेश्चन भी दिए हुए हैं। तो दोस्तों प्रदीप की बुक आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। एनसीईआरटी के साथ साथ दोस्तों प्रदीप की बुक जरूर लीजिएगा। अगर दोस्तों आपको प्रदीप की बुक अच्छी नहीं लग रही है तो फिर दूसरा नंबर पे बुक आती है वो है एबीसी की बुक। तो दोस्तों एबीसी पब्लिकेशन की फिजिक्स की बुक भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, बहुत ही लोगों के द्वारा सराहा गया है, बहुत से लोग उसे पसंद करते हैं, क्योंकि दोस्तों उसमें भी सारे चीज़ें अच्छे से वेल डिफाइंड मैनर में रखा गया है, सारे कॉन्सेप्ट को, सारे न्यूमेरिकल को, सारे थ्योरम को, सारे थ्योरी को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। तो दोस्तों वैसे तो प्रदीप में और एबीसी में कुछ खास अंतर नहीं है, लेकिन अगर मैं एक डिफरेंस, सबसे बड़ी डिफरेंस बताऊं तो प्रदीप की जो बुक है ना वो मेनली फोकस किया गया है उसमें बोर्ड पे, क्योंकि दोस्तों उसमें बोर्ड के लिए बहुत सारे क्वेश्चन पेपर दिए गए हैं, बोर्ड के पेपर सॉल्व किए गए हैं, कुछ सॉल्व इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। उसके अलावा दोस्तों C B S E board के अलावा और भी बहुत सारे बोर्ड के वहाँ पे सॉल्व क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है, प्रदीप जो है वो आपके बोर्ड सेंट्रिक बुक है, वहीं दूसरी वो जो ए बी सी पब्लिकेशन की बुक है वो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए फोकस करती है। ऐसा नहीं है कि वो बोर्ड पे फोकस नहीं करेगी, बोर्ड पे वो भी फोकस करेगी, लेकिन दोस्तों उस पर कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स पे ज़्यादा दबाव डाला गया है, ज़्यादा फोकस किया गया है। तो यही दोनों डिफरेंस थी इन दोनों बुक्स में। और दोस्तों अभी मैं बताऊंगा कि आपके लिए कौन सी बुक सबसे अच्छी होगी, इंपॉर्टेंट होगी। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ एक बुक और रह गई जो आपको बतानी थी, वो है एस एल अरोरा की बुक। दोस्तों आजकल एस एल अरोरा की बुक की एक खासा क्रेज है, लोग बहुत ज़्यादा उसे सराहना कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उसे पसंद कर रहे हैं। यहाँ तक कि बहुत सारे टीचर जो आपको पढ़ाते हैं वो एस एल अरोरा को भी फॉलो करते हैं और बहुत सारे क्वेश्चन एस एल अरोरा से भी जो है आपके बोर्ड एग्जाम्स में आते हैं, या फिर आपके टीचर जो हैं एस एल अरोरा बुक से आपको क्लास में देते हैं। तो दोस्तों एस एल अरोरा भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रेफरेंस बुक के फॉर्म में आज के समय में उभर के आया हुआ है। तो दोस्तों प्रदीप, एस एल अरोरा और ए बी सी पब्लिकेशन, ये तीन बुक जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है रेफरेंस बुक के लिए, जिन्हें आप एन सी ई आर टी book के साथ साथ फॉलो कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं बताना सबसे पहले चाहूँगा आपको कि इन सभी बुक्स में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है या फिर कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी उन सभी बुक्स में दिया हुआ है, जिसकी वजह से वो बुक काफ़ी मोटी हो गई हैं। उसके लिए दोस्तों आपको उन सभी कॉन्सेप्ट को, उन सभी फाल उन सभी फालतू की चीज़ों को छोड़ना होगा। उसके लिए आपको करना क्या होगा कि आपको पहले एन सी ई आर टी book को अच्छे से पढ़ना होगा, अपने नोट्स को अच्छे से पढ़ना होगा, क्योंकि दोस्तों दोस्तों जो आपका टीचर आपको पढ़ाएगा, जो आपकी एन सी ई आर टी book आपको पढ़ाएगी, वही आपके सिलेबस में है। उसके बाद दोस्तों आपको पता चल गया कि आपका सिलेबस क्या है। एक बार आपको सिलेबस पता चलने के बाद आप ए बी सी, प्रदीप या फिर एस एल अरोरा, इन तीनों में से किसी एक बुक को फॉलो कीजिए और जो भी आपकी क्लास की सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग उन सभी सब्जेक्ट को पढ़िए। अब दोस्तों आते हैं फाइनल वर्डिक्ट पे है कि कौन तीनों में से कौन सी बुक सबसे अच्छी है, कब सबसे इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों तीनों बुक मैंने जो भी चूज करके लाए हैं, तीनों बुक अपने आप में इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोग तीनों में से किसी एक बुक को पसंद करते हैं, बहुत से लोग तीनों को पसंद करते हैं, लेकिन दोस्तों सबकी पर्सनल चॉइस है, क्योंकि आपको हो सकता है चाय पसंद हो, मुझे हो सकता है कॉफ़ी पसंद हो। तो दोस्तों मैं अपने अकॉर्डिंग मैं नहीं बताने वाला हूँ कि कौन सी बुक अच्छी हो है, कौन सी बुक नहीं। आपको दुकान पे जाना है और इन तीनों बुक को देखना है। इन, इन तीनों बुक्स में से जो आपको अच्छा लगे आप खरीद सकते हैं। अगर आपको प्राइस देखनी है, इन तीनों बुक की प्राइस क्या है, तो नीचे मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां जा करके आप ऑनलाइन इसकी प्राइस देख सकते हैं या फिर खरीदना चाहें तो खरीद भी सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में यही बताना था। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर करना इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों अगर कोई भी दिमाग में सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा ज़रूर, मैं आपका आंसर ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं फिर कभी किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे हैप्पी, स्टे इंस्पायर्ड।